Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे जेनु वेलगम के बारे में, यानी कि knock knees के बारे में। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि जेनु वेलगम क्या होता है, साथ ही आपको बताएंगे कि जेनु वेलगम यानी कि knock knees का फिजिकल असेसमेंट कैसे करना होता है और कब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है। अगर आपके बच्चे को knock knees है या जेनु वेलगम है तो कब आपको चिंता लेने की ज़रूरत है और कर, कब आपको चिंता लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, जेनु वेलगम, जेनु का मतलब होता है नीज और वेलगम का मतलब होता है बेंडिंग आउटवर्ड्स, यानी कि knock knees. इसमें क्या होता है कि नीज दोनों आपस में चिपक जाते हैं और जो एंकल्स हैं वो अपार्ट हो जाते हैं। ऐसी कंडीशन में कब आपको घबराने की ज़रूरत है और कब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, अगर आपके बच्चे की एज दो साल से ज़्यादा है और आठ साल से कम है और आपको ये ऑब्जर्व होता है कि आपके बच्चे को knock knees है तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। Knock knees बेसिकली बच्चों के अंदर एक डेवलपमेंटल ग्रोथ फेज़ का एक पार्ट होता है। जैसे जैसे बच्चा ग्रो करता है वो knock knees ठीक होने लगता है, पर आपको उसका ध्यान रखना पड़ता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपका बच्चा चार साल का है तो हम लोग क्या करते हैं कि जो इंटरमेलुलर डिस्टेंस है उसको मेज़र करते हैं। अगर intermalleolar distance at the years of age चार साल के बच्चे के अंदर अगर आपकी इंटरमेलुलर डिस्टेंस दस सेंटीमीटर से कम आ रहा है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे वो बच्चा ग्रो होगा वो आपका knock knees जो है वो कम होता जाएगा। पर अगर दस सेंटीमीटर से ज़्यादा इंटरमेलुलर डिस्टेंस आती है तो दोस्तों आपको सर्जिकल इंटरवेंशन की तरफ जाना पड़ सकता है, जिसमें doctors supracondylar wedge shaped osteotomy perform करते हैं और knock knees डिफॉर्मिटी को करेक्ट करते हैं। तो इस तरीके से सर्जिकल इंटरवेंशन से डॉक्टर्स knock knees का ट्रीटमेंट करते हैं। अब बात करते हैं नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट क्या होता है कि आपके फिजियोथेरेपिस्ट अगर टेन सेंटीमीटर से कम का इंटरमेलुलर डिस्टेंस है तो वो बच्चों को knock knees का स्प्लिंट प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों, knock knees का स्प्लिंट में क्या होता है कि आपके बच्चे को मीडियल शू रेज दिया जाता है, generally depending on the condition तीन से सोलह इंचेस का मीडियल शू करेक्शन दिया जाता है और साथ ही जो आपके knock knees के लिए स्प्लिंट आते हैं उसको कस्टमाइज़ किया जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताया knock knees के बारे में और जेनु वेलगम के बारे में। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। जेनु वेलगम से रिलेटेड और knock knees से रिलेटेड अगर आपके कुछ सवाल हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching Physio Talk.